नमस्कार मित्रूं, सब्सक्राइब कीजिए आपकी दैनिक राशिफल चैनल को, जैस अनि देव आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है, जानिए आज के राशिफल के सितारे क्या कहते हैं आज का दैनिक राशिफल 2 दिसंबर 2023 राशिफल से पहले आज का पंचांग इस प्रकार है 2 दिसंबर 2023 का दैनिक पंचांग आज का पंचांग शनिवार, शुन्य 2 दिसंबर 2023 को मारगशीर्श माह के शुकल पक्ष की पंचमी तिथी है इस तिथी पर पुष्य नक्षत्र और ब्रहमा योग का सयोग रहेगा दिन के शुब मुहुर्थ की बात करे तो शनिवार को अभिजीत मुहुर्थ 11 बचकर 49 मिनट से 12 बचकर 31 मिनट तक रहेगा राहुकाल सुबह 9 बचकर 33 मिनट से 10 बचकर 52 मिनट तक रहेगा चंद्रमा कर्क राशी में मौजूद रहेंगे आज का राशिफल 2 दिसंबर 2023 मेश आज का दिन आपके लिए मिलाजुला रहने वाला है आप आर्थिक मामनों में सावधान रहें सगे संबंधियों से रिष्टों में यदी कुछ दरार चल रही थी तो उसमें नजदी कियां आएंगी बंदुत्व की भावना बनी रहेगी आप महत्वपूर्ण काम को लेकर अपने भाई बहनों से बातचीत कर सकते हैं अविवाहित जातकों के लिए उत्तम विवां के प्रस्ताव आ सकते हैं सरकारी नौकरी की तयारी कर रहे लोगों को अत्यधिक मेहन करनी होगी तभी किसी मुकाम को हासिल कर सकेंगे राजनीतिक खेत्रों में कार्यरत लोगों को किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिल सकता है भाग्यशाली दिशा, पूर्व, भाग्यशाली संख्या, चार, भाग्यशाली रंग, लाल रंग व्रिशब आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायत रहने वाला है आपको आज कोई भी महत्वपूर्ण उपलब्धी को अपने हाथ से जाने नहीं देना है सगे संबंधियों पर आपका पूरा भरोसा रहेगा आपको लाप के अवसरों पर पूरा ध्यान देना होगा पैत्रिक मामनों में आप सावधानी बरते और किसी की कही सुनी बातों में ना आए ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ती आप से धन उधार मांग सकता है लेकिन जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य आपको भरपूर मात्रा में मिलता दिख रहा है आपके घर किसी अतिथी का आगमन होने से आपका धन खर्च बढ़ सकता है भाग्यशाली देशा दक्षिन भाग्यशाली संख्या छे भाग्यशाली रंग सफेद रंग मिथुन आज का दिन आपके लिए प्रसनता दिलाने वाला रहेगा आपकी स्मरण शक्ती को बल मिलेगा और आप अपने जीवन स्तर को उचा बनने के लिए कुछ आवशक वस्तूओं की खरीदारी कर सकते हैं सभी के साथ सम्मान बना रहेगा नवीन विश्यों को बढ़ावा मिलेगा संतान को संसकारों वपरंपराओं का पाठ पढ़ाएंगे और आपके अनूठे प्रयास आज रंग लाएंगे आपके चारों ओर का वातावर अच्छा रहेगा आप अपने बढ़ते खर्चों को लेकर एक बजट बनाएं तो आप अपने भविश्य को संचय कर पाएंगे नहीं तो आपके बढ़ते खर्च आपके लिए समस्या लेकर आएंगे भाग्यशाली देशा, दक्षिन भाग्यशाली संख्या, पाज, भाग्यशाली रंग, चंदन रंग कर्क आज का दिन आपके लिए लेंदेन के मामले में सावधान रहने के लिए रहेगा। आपने यदी महत्वपूर्ण मामलों में जगबाजी दिखाई, तो इससे आपको कोई नुकसान हो सकता है। किसी से वाद विवाद में ना पड़े, सरकारी योजना को लेकर आपको अपने किसी मित्र से बातचीत करनी होगी, तभी आप उसमें धन लगाएंगे, तो आपके लिए भैतर रहेगा। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई निराशाजंग सूचना सुनने को मिल सकती है, जो लोग विदेश से व्यवसाय करते हैं। उन्हें सावधान रहने की आवशक्ता है। भाग्यशाली दिशा, उत्तर, भाग्यशाली संख्या, तीन, भाग्यशाली रंग, पीला रंग, सिंग, आज का दिन आपके लिए लाबदायक रहने वाला है। आपके धन्धान्य में व्रिधी होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। मित्रों का साथ और सहयोग बना रहेगा। आप अपने जीवन स्तर को सुधारने के लिए कुछ प्रयासों को कर सकते हैं। और आपको यदि कोई शुक सूचना सुनने को मिले, तो उसे त तुरंत आगे ना बढ़ाएं। आर्थिक उन्नती के प्रयासों में आप आगे बढ़ेंगे। प्रतिसपर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। विद्यार्थियों के उच्छ शिक्षा के मार्प के प्रशस्थ होंगे और आपको किसी काम को लेकर छोटी दूरी की य आत्रा पर जाना पड़ सकता है। यदि आपने किसी से धन उधार लेने का सोचा है, तो बिल्कुल ना ले, नहीं तो आपको उसे उतार पाना मुश्किल होगा। भाग्यशाली दिशा, दक्षन पश्चिम। भाग्यशाली संख्या, एक भाग्यशाली रंग, हरा रंग। सभी का सहयोग और समर्थन बना रहेगा, आप यदि परिवार के किसी सदस्य से कोई मदद मांगेंगे, तो वहाँ आपको आसानी से मिल जाएगी, प्रशासने कारियों में आपको धील नहीं देनी है, नहीं तो इससे आपका कोई नुकसान हो सकता है, आप किसी अजनभी की बातों में ना आए, नहीं तो वहाँ आपका कोई नुकसान कर सकते हैं, सभी का सहयोग और समर्थन आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा, परिवार में किसी सदस्य के विवा प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है, भाग्यशाली दिशा, पश्चिम, भाग्यशाली संख्या, छ भाग्यशाली रंग, नीला रंग, तुला, आज का दिन आपके लिए किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के लिए रहेगा, आप अपने किसी काम को दूसरे के भरोसे ना छोड़े, नहीं तो इससे आपको कोई नुकसान हो सकता है, यदि आपको कोई शुप सूचना परशस्त होंगे, आपकी किसी पुरानी गल्ती से परदा उठ सकता है, जिसके कारण आपके परिवार के सदस्यों से माफी मांगनी पड़ सकती है, माता पिता की सेवा के लिए भी आपको दिन का कुछ समय निकालना होगा, भाग्यशाली देशा, पश्चिम, भाग्यशाली संख्या, पाज, भाग्यशाली रंग, लाल रंग, व्रिश्चिक, आज का दिन आपके लिए स्वास्थिके प्रती सावधान रहने के लिए रहेगा, आप अपने कामों में सोच विचार कर आगे बढ़े, तो आपके लिए भैतर रहेगा, किसी काम में उसके नीती मियोमों पर पूरा ध्यान दे, आप किसी अजनबी की बातों में ना आए, नहीं तो वहाँ आपके लिए कोई नई समस्या खड़ी कर सकता है, आप अपने जीवन साथी के करियर में चल रही समस्याओं को लेकर कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं, आपको किसी जोखिम भरे काम को कर अपने से बचना होगा, आर्थिक द्रिष्टिकोन से दिन अच्छा रहने वाला है, आप अपनी आर्थिक स्थिती को मजबूत करने के प्रयासों में सफल रहेंगे, भाग्यशाली दिशा, दक्षन पूर्व, भाग्यशाली संख्या, एक भाग्यशाली रंग, नीला रंग धनू आपके बिजनेस में एक अच्छा उच्छाल देखने को मिलेगा, आप यदि किसी लक्ष को लेकर परेशान चल रहे थे, तो वहाँ लंबा लटक सकता है, भाग्यशाली दिशा, पूर्व, भाग्यशाली संख्या, नौ, भाग्यशाली रंग, तीला रंग, मकल आज का दिन लेंदेन के मामले में सावधानी बरतने के लिए रहेगा, कार्यक शमता में व्रिद्धी होगी और बड़ो के बातों पर चल कर आप किसी नए काम की शुरुआत करने के प्लानिंग कर सकते हैं, आपको कुछ ठगी और सफेद पोश लोगों से सावधानी बनाए रखना ही होगी और कामकाज में, यदि कुछ अडचने लंबे समय से आपको घेरे हुए थी, तो वहाँ दूर होगी, बिजनेस कर रहे लोग अपनी योजनाओं को लेकर आगे बढ़ेंगे और उन्हें अच्छा, दक्षिन, भाग्यशाली संख्या, दोग, भाग्यशाली रंग, सफेद रंग, कुंभ, आज का दिन आपके लिए आर्थिक द्रश्चिकोन से अच्छा रहने वाला है, आपको घर और बाहर बढ़ों की बातों को ध्यान से सुनकर उन पर अमल करना होगा, रचना रत्य कार्य को आसानी से कर पाएंगे, लेकिन आपके अंदर एक्स्ट्रा एनरजी रहने के कारण उसे सही कामों में लगाएं, तो आपके लिए भेटर रहेगा, नहीं तो आपके काम लटक सकते हैं, आपकी किसी बात को लेकर माताजी से बेवज़ा कहा सुनी हो सकती है, भ मौकरी की तलाश कर रहे लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है, आपका किसी भूमी, वाहन, भवन आदी को खरीदने का सपना पूरा होगा, लेकिन आप अपने आवश्यक कामों में जल्दबाजी न दिखाएं, नहीं तो उससे आपको नुकसान हो सकता है, आप अपने स सुविधाओं की कुछ वस्तों को लेकर खरीदारी करेंगे, जिसमें आप अच्छा खासा धन खर्च करेंगे, विवा में यदि कोई बाधा आ रही थी, तो वहां आपके किसी मित्र की मदद से दूर होती दिख रही है, बिजनेस में यदि आपका कुछ धन लंबे समय से र शनिदेव मंत्र जाप शन शनैश्चराय नमा पाच मिनट में 108 बार करें, सारी मनोकामना पून होगी, दैनिक राशिफल में करियर, आर्थिक, पारिवारिक, निजी, प्रोफेशन, व्यापार, प्रेम, विवा, शिक्षा, स्वास्थ्य इन सभी क्षेत्र के बारे में विस के लिए धन्यवाद अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें